जी तो वेलकम बैक जी to the second module of graphic design course offered you by OnlineUstaad dot com. I really congratulate you और I really appreciate you for installing Illustrator in your operating system. अगर आप illustrator को ओपन करके देखें तो आपको इसका जो डैशबोर्ड है वो कुछ इस तरह से नज़र आएगा जैसे कि इस वक्त मेरे सामने है। तो टूल शुरू करने से पहले मैं आपके साथ कुछ डिस्कस करना चाहूँगा। Illustrator के बारे में मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आप जो कुछ इमेजिन कर सकते हैं वो आप illustrator में उसको डिज़ाइन कर सकते हैं, उसको ड्रॉ कर सकते हैं। जैसा कि आपके सामने कुछ सैम्पल्स इस वक्त ओपन है जिसमें आपको कुछ इलस्ट्रेशंस नज़र आ रही हैं, आपको कुछ कॉम्बिनेशंस नज़र आ रहे हैं text प्लस इलस्ट्रेशंस के। इसके अलावा कुछ आपको वेबसाइट के मॉकअप्स नज़र आ रहे हैं। अगर हम थोड़ा सा मज़ीद स्क्रॉल करें तो आपको कुछ पोस्टर्स भी नज़र आएंगे जिसमें शेप्स और text को यूज़ किया हुआ है और कुछ आइकॉन्स को यूज़ किया हुआ है और एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा design आपके सामने है। मज़ीद थोड़ा सा स्क्रॉल करके देखते हैं तो आपको सोशल मीडियाज़ के लिए कुछ designs नज़र आएंगे, आपको कुछ आइकॉन्स नज़र आएंगे, कुछ लोगोज़ आपको नज़र आएंगे। So there are a lot of things जो कि इस वक्त आपके सामने हैं। तो मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ कि आप जो कुछ इमेजिन कर सकते हैं वो आप Adobe Illustrator में design कर सकते हैं। सो design करने से पहले बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि आपको टूल की बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो कि टूल में कौन-कौन से फीचर्स अवेलेबल हैं और उन फीचर्स को कब और कैसे यूज़ करना है, इस चीज़ का पता होना चाहिए। सेकंड, आप जिस भी प्रोजेक्ट पे काम करने जा रहे हैं उसका प्रोसेस आपको पता होना चाहिए कि सपोज़ इलस्ट्रेशन है तो इलस्ट्रेशन का एक अच्छा प्रोसेस कौन सा है, इफ़ेक्टिव वेज़ कौन से हैं कि इलस्ट्रेशन बनाने के, गुड प्रैक्टिसेस कौन सी हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आपके प्रोसेस में इंक्लूडेड हैं और हम बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के प्रोसेस को भी देखेंगे और उससे पहले हम टूल को सीखने की कोशिश करेंगे कि टूल कैसे इस्तेमाल किया जाता है और उसमें कौन-कौन से फ़ीचर्स हैं और हम उनको कब कब यूज़ कर सकते हैं इफ़ेक्टिवली। सो अगर हम टूल पे वापस आते हैं तो ये आपके सामने एक डैशबोर्ड है। तो सिंपल हम क्या करते हैं, एक फ़ाइल क्रिएट करते हैं फॉर आवर कोटेशन design. तो मैं सिंपल File में जा रहा हूँ और यहाँ से जाके मैं एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ। तो आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी और आपके सामने कुछ प्रीसेट्स नज़र आ रहे हैं लेफ़्ट साइड पे और कुछ डिटेल्स आपको नज़र आ रही हैं, कस्टम डिटेल्स राइट साइड पे। तो अगर आपको लगता है कि आप कुछ ऐसा design करने जा रहे हैं, for example you want to design something that is going to be printed, तो यहाँ पे हमारे पास कुछ प्रीसेट्स हैं। फॉर एग्जांपल आपने ए फोर पेपर के लिए कुछ प्रिंट करना है तो, और आपको ए फोर पेपर के साइज़ का नहीं पता कि उसकी विड्थ क्या होती है और उसकी हाइट क्या होती है, सो आप यहाँ पे प्रीसेट्स जो बाय डिफ़ॉल्ट यूज़ होते हैं तो आप इन प्रीसेट्स में जाके आ, अपनी जो रिक्वायर्ड टेम्पलेट है उसको उसको क्लिक करके उसको क्रिएट कर सकते हैं। सो, बिल्कुल ऐसे ही अगर आप समझते हैं कि आपने कोई मोबाइल का design बनाना है और you do not know the dimensions of it, for example iPad Pro की क्या डायमेंशंस हैं, तो यहाँ पे कुछ प्रीसेट्स बने हुए हैं, आप इन प्रीसेट्स को यूज़ करके बड़ी क्विकली अपनी फ़ाइल क्रिएट कर सकते हैं और अपना जो design है उसको स्टार्ट कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही आर्ट एंड इलस्ट्रेशंस, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे प्रीसेट्स मिलेंगे जो कि आपके प्रोसेस को स्पीड अप कर सकते हैं। सो, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपना एक कस्टम आर्ट बोर्ड क्रिएट करेंगे जिसकी हम डायमेंशंस रखेंगे थाउजेंड बाय थाउजेंड पॉइंट्स। ये हम वन रेशो वन की डायमेंशंस इसको दे रहे हैं अपने कोटेशन design के लिए, और यहाँ पे हम इसको नाम दे देते हैं कोटेशन design. और जो हम अपना स्केल यूज़ कर रहे हैं that is in points. ये स्केल्स को हम डिफरेंट जगह पे चेंज करके देखेंगे डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के अंदर। At this moment leave it to the points जो कि बाय डिफ़ॉल्ट है। और इसके बाद ओरिएंटेशन, हम इसी ओरिएंटेशन के साथ जाएंगे। आर्ट बोर्ड्स, हम एक आर्ट बोर्ड ही क्रिएट करेंगे जो कि हम चीज़ें अभी डिस्कस करते हैं। ब्लीड, जी जब हम प्रिंटिंग प्रोजेक्ट्स की तरफ आएंगे, फॉर एग्जांपल बिजनेस कार्ड या पोस्टर डिज़ाइंस, तो हम इस सेक्शन को देखेंगे कि इसको इफेक्टिवली कैसे यूज़ किया जा सकता है। इसके बाद कलर मोड्स के बारे में मैं आपको अभी उसे बता देता हूँ कि अगर आप कुछ ऐसा design करने जा रहे हैं जो कि आपने डिजिटली प्रेजेंट करना है तो आप आर जी बी कलर यूज़ करेंगे, R G B colour mode use करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल आपने एक कोटेशन design करना है और उसको आपने यूज़ करना है on social medias, on websites, तो ये वो सारे मीडियम्स हैं जो कि डिजिटल हैं, जो कि स्क्रीन्स पे नज़र आएंगे। सो यहाँ पे हम R G B colour use करेंगे। इसके अलावा अगर आप कुछ ऐसा design करने जा रहे हैं जो कि आपने प्रिंट करना है, फॉर एग्ज़ाम्पल आप बिजनेस कार्ड design करते हैं, आप पोस्टर design करते हैं, सो ये एक ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप प्रिंट करेंगे। So for this kind of projects we we will use C M Y K colour mode.
तो जो बाकी चीज़ें हैं, uh, let's leave them as they are. So let's create a file. मैं यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर रहा हूँ और आपके सामने एक वाइट कैनवस आ गया। सो इस वाइट कैनवस को Adobe Illustrator में आर्ट बोर्ड के नाम से जाना जाता है। So art board is something, अगर आप कुछ स्केच करना चाहते हैं और आप अपने घर में किसी भी पेज को यूज़ करते हुए उसके ऊपर स्केच करते हैं तो वो जो पेज है वो आप समझ लीजिए कि illustrator के अंदर एक आर्ट बोर्ड है। सो ये हमने एक पेज क्रिएट कर दिया और इस पेज के ऊपर हम डिज़ाइन करेंगे और उसके बाद हम इसको सेव करेंगे। अगर हम इसके डैशबोर्ड को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें तो आपको लेफ़्ट साइड पे कुछ टूल्स नज़र आएंगे। डिफरेंट तरह के टूल्स हैं जो डिफरेंट तरह के मकासद के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। आपको कुछ आ, कलर्स को चेंज करने के लिए, कलर्स को डिसेबल अनेबल करने के लिए कुछ प्रॉपर्टीज़ नज़र आएंगी। आ, इसके अलावा जी अगर आप अपनी राइट साइड पे देखें तो यहाँ पे आपको कुछ प्रॉपर्टीज़ पैनल्स नज़र आएंगे। For example, just for example कि मैं कुछ लिखना चाह रहा हूँ, मैंने text टूल लिया, मैंने यहाँ पे कुछ लिखा और उसके बाद मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ को चेंज करना चाहता हूँ। सो प्रॉपर्टीज़ चेंज होंगी प्रॉपर्टीज़ पैनल्स के अंदर से। सो यहाँ पे अगर आप देखें तो एक करेक्टर का प्रॉपर्टीज़ पैनल है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, इसके मैं फ़ॉन्ट को चेंज कर सकता हूँ, आ, इसकी मैं और भी डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ को चेंज कर सकता हूँ। सो टूल्स आपके यूज़ होंगे लेफ़्ट साइड से और इन टूल्स की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो आप चेंज करेंगे राइट साइड से। सो पॉसिबल है कि जो प्रॉपर्टीज़ आपको नज़र आ रही हैं वो थोड़ी सी डिफरेंट हों एज़ कंपेयर टू जो इस वक्त मुझे नज़र आ रही हैं, क्योंकि मेरी जो workspace है वो एक डिफरेंट workspace है एज़ कंपेयर टू जो आपके पास workspace इस वक्त ओपन है। सो workspace क्या चीज़ है? अगर आप थोड़ा सा ऊपर देखें, ये जो टॉप बार आपको नज़र आ रही है, सो यहाँ पे आपको एक नाम नज़र आ रहा है कोटेशन design. सो ये एक ऐसी workspace है जो कि मैंने ख़ुद क्रिएट की हुई है। पॉसिबिलिटी है कि आपको by default automation workspace नज़र आ रही हो, आपको एसेंशियल्स workspace नज़र आ रही हो, आपको एसेंशियल्स क्लासिक workspace नज़र आ रही हो। सो ये वो सारी workspace हैं जो कि हमें अपने काम को आसान बनाने के लिए हेल्प आउट करी होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको समझाने के लिए, जैसे कि आप समझते हैं कि बाय डिफ़ॉल्ट आपके सामने एक ऑटोमेशन workspace ओपन है, लेकिन ब्रशेज़ की आपको ज़रूरत नहीं है जिस तरह का काम आप करते हैं। So let's remove brushes, close brushes properties panel. आप समझते हैं कि जिस तरह का काम आप करते हैं उसमें लाइब्रेरीज़ आपको नहीं चाहिए, उसमें लिंक्स की प्रॉपर्टीज़ आपको नहीं चाहिए, उसमें और डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ जो कि आप समझते हैं कि आप यूज़ नहीं करते, आप उन टैब्स को क्लोज़ कर सकते हैं और बाकी टैब्स को आप मूव कर सकते हैं और उसको रीअरेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये एक ऐसी workspace बन गई जिसमें ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि एसेंशियली मैं यूज़ करता हूँ अपने काम को आसान बनाने के लिए। अगर कोई ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि मैं इस्तेमाल नहीं करता, मैंने सिंपली उसको रिमूव कर दिया। सो, अगर कोई ऐसी प्रॉपर्टी जो कि रिमूव हो गई आपसे और आप उसको वापस लेके आना चाहते हैं, या आप कोई ऐसी प्रॉपर्टी जो कि मैं यूज़ कर लेकिन आपके सामने विजिबल नहीं है, तो सिंपल आप ऊपर अपने विंडोज़ वाले सेक्शन में जाएंगे और यहाँ से जाके आप ये सारी प्रॉपर्टीज़ जो कि आपको नज़र आ रही हैं वो आप यहाँ से उसको ओपन कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल टाइप में जाके ओपन टाइप जो कि हमने क्लोज़ की थी, हम दोबारा से उसको ओपन कर लेते हैं। सो, ये जितनी भी प्रॉपर्टीज़ आपको यहाँ पे नज़र आ रही हैं, आप इनको रीअरेंज कर सकते हैं, आप इन टैब्स को क्लोज़ कर सकते हैं। आप कोई प्रॉपर्टी यहाँ पे लेके आना चाहते हैं तो सिंपल फॉर एग्जांपल आप लेयर्स पे क्लिक करें, ये लेयर्स वाला पैनल ऑलरेडी है इसके अंदर। सो लेट्स ब्रिंग प्रॉपर्टीज़, और अगर आप इसको रीअरेंज करना चाहते हैं आप इसको रीअरेंज भी कर सकते हैं। और अगर आप इस workspace को कोई अपना नाम स्पेसिफिक देना चाहते हैं तो एक न्यू workspace आप क्रिएट करें, इसको अपना नाम दें, फॉर एग्जांपल OnlineUstaad workspace. Okay कर रहा हूँ और ये हमने एक नई workspace क्रिएट कर दी जिसमें सिर्फ वो ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो कि हम इस्तेमाल करेंगे अपनी कोटेशन डिज़ाइन के लिए और डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के लिए। अगर आपको लगता है कि आप कोटेशन डिज़ाइन के लिए ये वाली प्रॉपर्टीज़ यूज़ करते हैं लेकिन लोगो डिज़ाइन के लिए डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ यूज़ करते हैं, सो आप एक और workspace क्रिएट कीजिए जिसमें यहाँ पे वो प्रॉपर्टीज़ प्लेस करें जो आपके आपको लोगो डिज़ाइन में ज़्यादा हेल्पफुल हों। सो आप बड़ी क्विकली अपनी workspaces को स्विच कर सकते हैं और अपने काम को आसान बना सकते हैं। ठीक है, तो जब भी हमने कोटेशन डिज़ाइन करनी होगी, सो we know कि OnlineUstaad workspace एक ऐसी workspace है जहाँ पे वो सारी प्रॉपर्टीज़ अवेलेबल हैं जो कि मुझे हेल्प करती हैं टू design अ कोटेशन। सो जो भी आप नाम देना चाहते हैं, आप जिस तरह से अपनी प्रॉपर्टीज़ को अरेंज करना चाहते हैं, so this is how we are going to use workspaces.
सो, अब आपने करना ये है कि before moving to the next lesson आप एक फ़ाइल क्रिएट कीजिए, उसको एक नाम असाइन कीजिए। इसके अलावा जब आपकी फ़ाइल क्रिएट हो जाए तो उसके बाद आप एक अपनी workspace क्रिएट कीजिए, उसके प्रॉपर्टीज़ पैनल्स को रीअरेंज करें, उसको एक कस्टम नाम असाइन करें। And that's it for this lesson. So let's meet in the next lesson. Thank you so much.